Hello everyone, my name is Vijayshree और electrical knowledge in Hindi channel में आप सभी का स्वागत है। तो आज का जो हमारा ट्यूटोरियल है उसका जो टॉपिक है that is why underground cables are armoured. ये आज का जो हमारा टॉपिक है, ठीक है, इसका ये जो टाइटल है, इसका बेसिकली ये जो क्वेश्चन है that is why underground cables are armoured. तो armoured यानी कि एक अलग तरीके की जो कोटिंग होती है, एक लेयर होती है प्रोटेक्शन की, जो कि underground cable को प्रोवाइड की जाती है, तो ये आर्मरिंग होती है, ठीक है। तो ये बेसिकली क्यों की जाती है और इसका रीजन क्या है, क्यों हम ये आर्मरिंग की जो स्टेप है वो करते हैं for the protection of the underground cables, ये आज हम देखने वाले हैं। ओके, तो आपको ये जो स्क्रीन पे जो डायग्राम दिख रही है, this is the diagram of the underground cable. मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ underground cable की ये डायग्राम है, ठीक है। यहाँ पे वन बाय वन एक पे एक आप, आपको लेयर दिख रही होगी। This is the layer of the conductor, उसके ऊपर जो जो लेयर है this is the layer of the paper insulation, paper insulation पे है लेयर लीड शीट की, लीड शीट के ऊपर है बेडिंग की लेयर, बेडिंग के ऊपर ये जो है ये है हमारी आर्मरिंग, ठीक है। तो ये स्टेप क्यों की जाती है और आर्मरिंग के बाद ये जो सर्विंग है, तो आप बेसिकली आर्मरिंग हम क्यों प्रोवाइड करते हैं ये देखेंगे। ओके, सबसे पहले देखते हैं हम कंडक्टर। कंडक्टर क्यों प्रोवाइड किया जाता है? यूजुअली वन और three conductors depending upon the application are used. एक या फिर एक से तीन कंडक्टर जो है वो यूज किए जाते हैं, ठीक है, according to the application need के हिसाब से। This conductors are stranded to reduce skin effect, proximity effect and to keep it flexible. क्या होता है ये कंडक्टर्स क्यों प्रोवाइड किए जाते हैं, मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ। तो ये जो हमारे कंडक्टर्स है बेसिकली ये स्ट्रैंडेड फॉर्म में हम लेते हैं for what? To reduce skin effect, proximity effect and to keep it flexible. ठीक है, तो स्किन इफेक्ट जो होता है हमारे electrical सिस्टम में और जो प्रॉक्सिमिटी इफेक्ट होता है एंड हमारे सिस्टम को फ्लेक्सिबल रखने के लिए हम क्या करते हैं, एक या फिर एक से तीन कंडक्टर जो होते हैं वो स्ट्रैंडेड फॉर्म में हम लेते हैं, ठीक है, to reduce the skin effect, proximity effect and to keep it flexible. उसके बाद कंडक्टर के ऊपर होती है कंडक्टर की स्क्रीन।
ठीक है, तो कंडक्टर की जो स्क्रीन होती है बेसिकली ये मेगा वोल्ट या फिर हाई वोल्टेजेस में हम प्रोवाइड कराते हैं, अदरवाइज हम नहीं कराते। It is a semiconducting tape और an extruded layer of a semiconductive compound. Okay, it is a semiconducting tape, एक सेमीकंडक्टिंग टाइप का टेप होता है या फिर एक एक्सट्रूडेड लेयर होती है सेमीकंडक्टिव कंपाउंड की। किसकी? सेमीकंडक्टिव कंपाउंड की। Okay, so conductor screening is generally used in megavolt and high voltage cables to maintain uniform electric field and minimize electrostatic stresses. किसके लिए ये हम कंडक्टर की स्क्रीनिंग क्यों प्रोवाइड कराते हैं? To maintain uniform electric field, uniform electric field and minimize the electrostatic stresses. तो इन रीजंस की वजह से हम जो क्या, हम क्या करते हैं, मेगा वोल्ट या फिर यहाँ पे मैं लिख लेती हूँ mega volt and high voltage applications के लिए इसको यूज किया जाता है। ओके, तो सेमीकंडक्टिव एक मटेरियल, कंपाउंड मटेरियल होता है, तो ये हम क्यों प्रोवाइड कराते हैं कंडक्टर के ऊपर? To maintain the uniform electric field. एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोवाइड कराने के लिए हम ये कंडक्टर स्क्रीन लगाते हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रोस्टैटिक जो स्ट्रेसेस होते हैं उसको मिनिमाइज करने के लिए ये कंडक्टर स्क्रीनिंग प्रोवाइड की जाती है। Then next step is insulation. Conductor हो गया, कंडक्टर के ऊपर हम स्क्रीनिंग लगाते हैं। यहाँ पे स्क्रीनिंग, अ, दिखाई नहीं गई है क्योंकि बेसिकली ये जो है वो सिंपल जनरल कंस्ट्रक्शन है और मेगा वोल्टेज और हाई वोल्टेज में ही हम स्क्रीनिंग लगाते हैं, तो इसलिए इस डायग्राम में आपको नहीं दिखा रहा है, लेकिन कंडक्टर के ऊपर जो है स्क्रीनिंग की लेयर, कंडक्टर के स्क्रीनिंग की लेयर जो है वो दिखाई जाती है। तो कंडक्टर के बाद आता है फिर पेपर इंसुलेशन। यहाँ पे लिखा है, लिखते हैं हम पेपर इंसुलेशन। क्या बोला है? It is provided to withstand the electrostatic stress. Okay, क्या, किसके लिए? To withstand electrostatic stress. Okay, various types and thickness of insulators are VIR, vulcanized India rubber, impregnated paper, PVC means polyvinyl chloride and XLPE, cross-linked polyethylene are utilized. क्या बोला गया है? ये जो होता है ये इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेसेस के लिए, यानी कि इलेक्ट्रोस्टैटिक स्ट्रेसेस को ये विथस्टैंड कर सके, सस्टेन कर सके, उसके लिए ये पेपर इंसुलेशन है हम प्रोवाइड कराते हैं। ओके, उसके साथ साथ वेरियस टाइप्स एंड थिकनेसेस, यहाँ पे टाइप्स एंड थिकनेसेस बताई गई है ऑफ द इंसुलेटर्स, यानी कि पेपर इंसुलेटर्स की। ठीक है, तो क्या क्या यूज़ करते हैं एज अ पेपर इंसुलेशन हम वी आई आर यानी वल्कनाइज इंडिया रबर उसके बाद इम्प्रिग्नेटेड पेपर आप लिख लीजिए अगर शॉर्ट फॉर्म आपको, मैं आपको यानी कि आपको अगर लिखना है तो आप इसकी फुल फॉर्म लिख लो। पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड यानी कि ये हो गया पीवीसी पॉलीविनाइल क्लोराइड एंड साथ ही साथ एक्सएलपीई क्रॉस लिंक पॉलीथिलीन का ये जो है शॉर्ट फॉर्म है cross link polyethylene okay are utilize depending upon the applied voltage तो जो अप्लाइड वोल्टेज होता है, ठीक है, उसके हिसाब से जो है, ये जो है इतने मटेरियल्स क्या है? Vulcanized India rubber and then impregnated paper and polyvinyl chloride and uh, cross link polyethylene okay cross link polyethylene तो ये जो मटेरियल है ये यूज़ किए जाते हैं according to the applied voltage as a paper insulation okay उसके बाद जो होती है वो है वो होती है हमारी इंसुलेशन की स्क्रीनिंग और ये भी स्क्रीनिंग जो है इंसुलेशन के ऊपर ये सिर्फ़ मेगा वोल्ट और हाई वोल्टेज एप्लीकेशंस के लिए यूज़ की जाती है अदरवाइज़ नहीं की जाती। Okay a layer of a semiconductive material this is also a layer of a semiconductive एक सेमी कंडक्टिव टाइप का मटेरियल होता है, ठीक है? Generally used in megavolt and high voltage lines अभी बताया मैंने। It serves the similar purpose as that of conductor screening यानी कंडक्टर स्क्रीनिंग हम जिस जिस रीजन के लिए प्रोवाइड कराते हैं, उसी रीजन के लिए इंसुलेशन स्क्रीनिंग प्रोवाइड की जाती है in mega volt and high voltage applications उसके बाद जो होती है हमारी, वो होती है मेटालिक शीट मेटालिक शीट अब आप बोलेंगे मेटालिक शीट तो यहाँ पे दिखाई नहीं गई, पर यहाँ पे जो लीड शीट है this is also known as the metallic sheath क्योंकि ये जो लीड होता है, ये एक मेटल ही तो है, ठीक है? तो इसीलिए ये मेटालिक शीट भी कहा जाता है इसको ओके तो मेटालिक शीट प्रोवाइड करने का पर्पस क्या है? It provides protection to the cable from moisture any other chemicals present in the environmental और सॉइल क्या करता है? इट प्रोटेक्ट्स बेसिकली मैं यहाँ पे शॉर्ट शॉर्ट में लिखती हूँ it protects the cable from moisture and other chemicals in the soil. ठीक है तो सॉइल में प्रेजेंट जो भी केमिकल्स है, उनसे जो है हमारे मेटल को सॉरी हमारे Cable को जो है प्रोटेक्ट करता है। तो केमिकल्स किस किस टाइप के होते हैं? एसिड्स होते हैं या फिर अल्कलीज होते हैं, ठीक है। It's usually usually made up of aluminium और लीड और इसका जो मटेरियल होता है, ये क्या होता है? मैं यहाँ पे लिख लेती हूँ। Made up of sorry made up of aluminium और लीड, ये फिर एक लीड शीट जो होती है यानी मेटालिक शीट, ये फिर एल्यूमिनियम की बनी होती है या फिर लीड मटेरियल की जो है बनी हुई होती है। Okay, it provides a path for fault and leakage currents as a sheath in its end, uh, and is earth at one cable end. क्या होता है कि ये फॉल्ट करंट को है जो पाथ प्रोवाइड करता है, ठीक है, यानी कि जो फॉल्ट करंट या फिर कोई लीकेज करंट हमारे सिस्टम में आ गया, Cable में आ गया, तो उसके लिए पाथ, सॉरी, पाथ प्रोवाइड करता है towards the earth, so that ये जो हमारा फॉल्ट करंट या फिर लीकेज करंट है वो अर्थ में चला जाए। ओके, उसके बाद जो होती है वो है हमारे बेडिंग की लेयर। तो बेडिंग यहाँ पे लीड शीट के ऊपर ये जो आपको लेयर दिख रहा है, this is the layer of the bedding. Okay, ये जो डॉट डॉट्स दिख रहा है, this is the layer of the bedding. So it, it is a low grade insulator like jute और हेशियन। तो ये एक लो ग्रेड इंसुलेटर जो कि बना होता है जूट और हेशियन से, तो ये एक लो ग्रेड इंसुलेटर कहा गया है इसको, which protects the metallic sheath from corrosion and from chemical injury due to armoring. तो ये क्या करता है, मेटालिक शीथ को, मेटालिक शीथ के ऊपर ही इसकी कवर होती है ना, तो मेटालिक शीथ को ये क्या करता है, कोरोजन से बचाता है, ठीक है, मेटालिक शीथ को कोरोजन से बचाता है। और जो आर्मरिंग होती है हमारी, जिसके बारे में ये क्वेश्चन है हमारा मेन, तो इस आर्मरिंग से मैकेनिकल इंजरी होती है Cable को, ठीक है, तो इस मैकेनिकल इंजरी से भी बचाने का काम ये हमारी बेडिंग करती है, ठीक है। और जो हमारी मेटालिक शीथ होती है उसको कोरोजन होने से यानी कि उसको जंग लगने से बचाती है। उसके बाद आती है हमारी आर्मरिंग की, ठीक है, तो ये है हमारी मेन स्टेप, ये आर्मरिंग जो होती है हम क्यों प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। It provides mechanical protection from various stresses the cable may get exposed to during its installation and operation life. क्या बोला गया है, ये हमारे Cable को मेटा-, मैकेनिकल प्रोटेक्शन जो होता है वो प्रोवाइड कराता है, ठीक है, मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने का काम करते हैं ये हमारी आर्मरिंग, ठीक है। तो जो वेरियस टाइप के स्ट्रेसेस होते हैं, किसी भी तरीके की इंजरी जो होती है Cable को, यानी कि, अम, प्रेशर वाला या फिर को, कोई स्ट्रेस वाला अगर, अम, क्या होता है नुकसान हो हमारे Cable को, तो उस नुकसान से जो है वो डैमेज होने से हमारे Cable को आर्मरिंग बचाने का काम करती है। ओके, तो इंस्टॉलेशन एंड ऑपरेशन जो होता है हमारे Cable का, उस दौरान जिस भी तरीके के जो एक्सपोज होते हैं स्ट्रेसेस से जो Cable, ठीक है, उससे ये बचाने का काम आर्मरिंग करती है। And it's usually a steel tape wound around a bedding layer. क्या बोला गया है, एक स्टील का टेप होता है, ठीक है, wound around a bedding layer. एक बेडिंग की जो लेयर हो, बेडिंग की अभी हमने पढ़ी, उस लेयर पे स्टील का टेप जो होता है वो वाउंड किया जाता है, ठीक है। तो ये होता है आर्मरिंग हमारा। तो ये है हमारे मेन रीजन जो है आर्मरिंग जो है बहुत ही अच्छा प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराते हैं हमारे Cable को, और मैकेन-, मैकेनिकल जो स्ट्रेसेस होते हैं जो कि सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं हमारे Cable को, उससे बचाने का काम बेसिकली हमारी आर्मरिंग करती है। और यही रीज़न है कि हम आर्मरिंग जो है वो बहुत ही मस्ट स्टेप होती है हमारे underground cables के लिए। ओके, तो this is the reason why we need to armoured और underground cables. ओके, तो सबसे जो लास्ट स्टेप है that is serving. ये है last step, this is the serving. Okay, तो another layer of a low grade insulator, ये भी एक लो ग्रेड इंसुलेटर है, ठीक है। So this is the another layer of the low grade insulator like jute और हेशियन। ओके, ये भी जूट या फिर हेशियन से बनी हुई होती है, ठीक है। उसके बाद या फिर एक thermoplastic compound like PVC is again provided to protect the steel from atmospheric contaminants and agents. क्या होता है, या तो हम जूट या फिर हेशियन यूज करते हैं, या फिर thermoplastic compound like PVC, polyvinyl chloride. Okay, तो ये जो होती है ये स्टील टेप जो होती है आर्मरिंग की, ठीक है, तो इस स्टील टेप के ऊपर हम क्या करते हैं, इस सर्विंग की जो लेयर है वो चढ़ा देते हैं। किस लिए? ताकि ये जो एटमॉस्फेरिक कंटामिनेंट्स होते हैं, ठीक है, एटमॉस्फेरिक कंटामिनेंट्स हमारे सॉइल में, ठीक है, उससे बचाने के लिए, कंटामिनेंट्स उससे बचाने के लिए हम ये सर्विंग की जो लेयर है वो हमारे आर्मरिंग के स्टील टेप के ऊपर लगा देते हैं, ठीक है। तो this was the reason we need to armour our cable. क्या था मेन रीजन कि हमारी जो, अ, Cable होती है उसको मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराने के लिए ये हम आर्मरिंग प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। तो क्योंकि हम सिर्फ आर्मरिंग की लेयर यानी कि ये जो आर्मरिंग की लेयर है इसके बारे में डायरेक्टली नहीं पढ़ सकते। सबसे, अ, सबसे पहले हमें कंडक्टर, उसके बाद पेपर इंसुलेशन, फिर लीड शीट और बेडिंग, उसके बाद आर्मरिंग एंड then serving, इन सारे स्टेप्स के बारे में डिटेल में जानना जरूरी था, इसीलिए मैंने आपको डायरेक्ट आर्मरिंग के बारे में नहीं बताया। तो स्टेप बाय स्टेप यानी कि स्टेप बाय स्टेप हमने ये सारी, अ, जो होती है लेयर्स उसके बारे में स्टडी कर लिया है, ठीक है।
तो आई होप ये आपको समझ आया होगा। तो अगर आपको ये video अच्छा लगा तो प्लीज़ video को लाइक करना और ऐसे ही इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड video देखने के लिए channel को subscribe कर देना और बेल आइकन प्रेस करना ताकि आपको regular notification मिलती रहे। ओके, तो मिलते हैं हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल में।